जनन स्वास्थ्य लेसन 4 है class 12th का बायोलॉजी। जनन स्वास्थ्य देखते जाइएगा क्या क्या होता है जनन, उसके बाद बताइए स्वास्थ्य। जनन स्वास्थ्य reproductiv health बोलते हैं जनन स्वास्थ्य। अब देखते जाइएगा क्या क्या होता है, सुनिएगा थोड़ा सा ध्यान से। नाश्ता वास्ता करके आए हैं न? चलो, जब कोई व्यक्ति अपनी पूर्ण क्षमता के साथ प्रजनन प्रक्रिया में पार्टिसिपेट करता है और संतान उत्पत्ति के लिए उत्तरदायी होता है, तब ऐसे व्यक्ति जनन के स्तर पर स्वस्थ होता है। इसी को जनन स्वास्थ्य कहते हैं। एक बार फिर से बोलते हैं, जब कोई व्यक्ति अपनी 100% क्षमता के साथ यानी पूर्ण क्षमता के साथ प्रजनन प्रक्रिया में भाग लेता है और संतान उत्पत्ति के लिए उत्तरदायी होता है, तब ऐसे व्यक्ति जनन के स्तर पर स्वस्थ होता है। इसे जनन स्वास्थ्य कहते हैं। इसमें व्यक्ति का जनन अंग ठीक से काम करना चाहिए। अब देखते जाइएगा डब्ल्यू एच ओ क्या कहता है। डब्ल्यू एच ओ के अनुसार, डब्ल्यू एच ओ के अनुसार यदि कोई व्यक्ति शारीरिक स्तर पर, W H O world health organisation, उसके अनुसार जो है शारीरिक स्तर पर, मानसिक स्तर पर, व्यवहारिक स्तर पर, सामाजिक स्तर पर, और बताइए एगो अपने से जोड़ दीजिए भावनात्मक स्तर पर, अगर इस स्तर पर व्यक्ति मजबूत होता है तो ऐसे व्यक्ति स्वस्थ कहलाता है और ऐसे व्यक्ति जनन के स्तर पर भी टंच होता है, 100% सही होता है। शारीरिक स्तर का मतलब क्या हो गया? शारीरिक स्तर पर स्वस्थ का मतलब होता है कि शरीर का टोटल अंग जैसे लीवर, गुर्दा, फेफड़ा, किडनी, प्राइवेट पार्ट्स सब कुछ ठीक ठाक होना चाहिए शारीरिक स्तर पर। मानसिक स्तर पर का मतलब हो गया चिंता, तनाव, डिप्रेशन, एंजाइटी, इस सब से दूर होना चाहिए, व्यक्ति हैप्पी होना चाहिए, उदास नहीं होना चाहिए। व्यवहारिक स्तर पर का मतलब होता है, व्यवहारिक स्तर का मतलब होता है कि व्यक्ति का व्यवहार ठीक ठाक होना चाहिए, मतलब चोर, डकैत, लुच्चा, दोगला इस सब टाइप का नहीं होना चाहिए, यानी कि उसका व्यवहार ठीक ठाक हो ताकि आसपास का माहौल ठीक से मेंटेन रहे, नहीं तो इसके वजह से समाज में बहुत दिक्कत होगा। सामाजिक स्तर पर का स्वास्थ्य का मतलब होता है कि समाज से घुल मिल करके रह रहा है, समाज से कटा कटा नहीं रहता है। इसका मतलब हो गया है, बताइए, जैसे अगर मान लेते हैं किसी बगल में मैरिज है तो व्यक्ति जाता है, डांस भी कर लेता है, खाकर भी आ जाता है, और बहुत सारा होता है जो उनसे जाने से बचता है, उनसे दूर भागता है। तो इसका मतलब है वो सामाजिक स्तर पर घुलनशील नहीं है, समाज में घुलने मिलने से बचता है। अगर वो सामाजिक स्तर पर भी स्वस्थ है, इसका मतलब है कि वो समाज में बढ़ चढ़ करके पार्टिसिपेट करता है किसी भी चीज में। भावनात्मक स्तर का मतलब होता है कि वो भावना यानी इमोशन को मैनेज करना जानता है, इमोशन को मैनेज करने, करना जानता है। इसका मतलब हो गया कि डर पर कंट्रोल कर सकता है, गुस्सा पर कंट्रोल कर सकता है, अगर मान लेते हैं किसी का मर्डर हुआ है तो अगर हार्ट अटैक ना आ जाए उसके, उसको भी आराम से मैनेज कर सकता है। तो कुल मिलाकर के वो अपना इमोशन को मैनेज करता है। जैसे मान लेते हैं अगर कोई मान लेते हैं व्यक्ति ए है और व्यक्ति बी है, और मान लेते हैं दोनों किसी का खून होते हुए देख लिया है, और एक व्यक्ति आया किसी का गला काट दिया, उसको देख लिया दोनों, तो एक होगा जो इमोशनली रूप से मजबूत होगा वो व्यक्ति डरेगा बहुत कम, नहीं के बराबर। और दूसरा व्यक्ति अगर बताइए इमोशनली स्तर पर मजबूत नहीं होगा तो वो घोलटना शुरू हो जाएगा, बाबू बाबू करना शुरू कर देगा। अब देखिए अगर कोई भी व्यक्ति इस स्तर पर स्वस्थ होता है तो ऐसे व्यक्ति जनन के स्तर पर भी स्वस्थ होता है। तो व्यक्ति पूर्ण क्षमता के साथ प्रजनन प्रक्रिया में भाग भी लेता है और संतान की उत्पत्ति के लिए जिम्मेदार भी होता है या उत्तरदायी में पार्टिसिपेट इजी में, अ, पार्टिसिपेट करता है। आगे बताइए, आगे हम पढ़ते हैं जनन स्वास्थ्य संबंधी समस्या और कार्य नीति। जनन स्वास्थ्य संबंधित, अ, बताइए समस्या और कार्य नीति। अब समस्या क्या है तो देखिए, जिस टाइम देश आजाद हुआ था उस टाइम, जिस टाइम देश आजाद हुआ था उस टाइम शिशु मृत्यु दर, मातृ मृत्यु दर, बहुत सारा रोग, गरीबी, भूखमरी, ये सब बहुत ज्यादा था। तो बताइए बच्चा जन्म लेता था, मरता था, संतान जन्म देने के दौरान माता का भी मृत्यु होती थी। तो मतलब कि बहुत, अ, बताइए डेंजर कंडीशन था। इसके लिए बताइए भारत सरकार सबसे पहले, भारत सरकार, भारत सरकार उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में, 1951, उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में लाया था परिवार नियोजन, परिवार नियोजन लाया था, परिवार उसके बताइए नियोजन, नियोजन, परिवार नियोजन। इसका नाम बाद में बदलकर कर दिया गया परिवार कल्याण, परिवार उसके बाद बताइए कल्याण। वर्तमान में इसका नाम हो गया है जनन एवं बाल स्वास्थ्य सेवा कार्यक्रम, जनन एवं बाल स्वास्थ्य सेवा कार्यक्रम, स्वास्थ्य उसके बताइए सेवा कार्यक्रम, प्रेजेंट में इसका यही नाम है। इसका मूल उद्देश्य कौन सी है, परिवार नियोजन का मूल उद्देश्य कौन सी है, तो मूल उद्देश्य है कि जनता को जागरूक करना, किसी भी माध्यम से उनको शिक्षा देना, जागरूक करना, ताकि जनन स्वास्थ्य संबंधित जो भी समस्या है उन समस्या से निजात पा सके या उन समस्या से थोड़ा सा बच सके। तो यही इनका मुख्य उद्देश्य था परिवार नियोजन का। इसमें सिखाया कौन चीज कौन चीज जाता था, इसमें सिखाया जाता है तो देखिएगा, इसमें सिखाया जाता है और सिखाया जाता है, इसमें देखिएगा क्या सिखाया जाता है, तो पहला यहाँ पर देखते जाइएगा, इसमें सिखाया जाता है क्या क्या, पहला लड़के एवं लड़की के, लड़की के विवाह की उम्र, विवाह की उम्र ये सिखाया जाता है। एकरा मतलब कि जागरूक किया जाता है कि लड़का जो होना चाहिए 21 यानी 21 साल और लड़की जो होना चाहिए वो होना चाहिए 18 साल। दूसरा बताइए लड़के और लड़की, लड़के एवं कौन चीज बताइए, लड़की किशोर अवस्था में, किशोर अवस्था में जब प्रवेश करती है तो उनके शरीर में विभिन्न प्रकार के चेंजेस आते हैं, परिवर्तन होता है। जैसे लड़के में दाढ़ी मूछ आता है, स्पर्म बनना शुरू हो जाता है, महिला में स्तन ग्रंथि का विकास होता है, त्वचा तैलीय होता है, आवाज ठीक हो जाता है, अच्छा लगता है, ये सब परिवर्तन आता है, मानसिक धर्म शुरू हो जाता है। तो ये सब परिवर्तन के बारे में बताना लड़के एवं लड़की के किशोरावस्था में, किशोरावस्था में जब शरीर में विभिन्न प्रकार के चेंजेस आता है, परिवर्तन आता है, तो उसके बारे में डीप से समझाना ताकि उनको पहले से पता हो कि क्या-क्या चेंजेस होने वाला है। अगला क्या है बताइए, अगर कोई भी महिला है और महिला वो गर्भवती है, गर्भवती है, गर्भवती, गर्भवती के दौरान महिला की देखभाल और बताइए प्रसव के दौरान बताइए ट्रेंड नर्स जो बताइए हॉस्पिटल, हॉस्पिटल में जाना चाहिए, ना कि दाई बुला करके प्रसव कराना चाहिए। गर्भवती महिला की देख रेख की बताइए, देख रेख प्रसव के दौरान, प्रसव के दौरान उनको प्रशिक्षित नर्स, प्रशिक्षित का मतलब होता है ट्रेंड, प्रशिक्षित का मतलब होता है ट्रेंड, ट्रेंड का मतलब होता है कि पहले से वो ये सब काम किया है, तो प्रशिक्षित नर्स के पास, प्रशिक्षित, हिंदी गड़बड़ होगा तो मैनेज कर लीजिएगा, नर्स के पास ले जाना चाहिए, ले जाना चाहिए। प्रसव के बाद, प्रसव के बाद, बाद माता एवं बच्चे की देख रेख, बच्चे की देख रेख के बारे में बताना चाहिए। प्रसव के दौरान माता की देखरेख कैसे की जा सकती है, बच्चे की देखभाल कैसे की जा सकती है, इन सब के बारे में बताना। अगला कौन चीज है, माता को बच्चे के स्तनपान, बच्चे के स्तनपान के महत्व के बारे में बताना, के महत्व के बारे में बताना है। यानी कि कोई भी महिला अगर संतान को जन्म देती है तो कम से कम छः महीना तक अपना दूध बच्चे को पिलाती है तो बच्चा स्वस्थ होता है, टंच होता है। लेकिन दो तीन महीना के बाद डिब्बा वाला दूध, गाय वाला दूध, भैंस वाला दूध पिलाना शुरू कर देता है, बच्चा कमजोर होता है और उनका स्वास्थ्य भी ठीक नहीं रहता है। तो माता के बच्चे, माता के बच्चे के स्तनपान के महत्व के बारे में बताना। और कौन चीज है बताइए। अगला, लड़का एवं लड़की, लड़का एवं लड़की का महत्व एक समान है, का महत्व एक समान है, ऐसा समाज को बताना, समाज को रियलाइज करवाना कि लड़का और लड़की दोनों सेम है, दोनों में कोनो फर्क नहीं है। इसका मतलब है कि वो भ्रूण हत्या जो कर रहा है आजकल, तो भ्रूण हत्या से बचा जा सकता है। महत्व एक समान है तो भ्रूण हत्या पर क्या होगा बताइए, रोक लगेगा। भ्रूण हत्या पर कौन चीज लगेगा बताइए, रोक। यानी कि गर्भ में जब महिला यानी लड़की की हत्या कर दी जाती है तो उसी को बोलते हैं भ्रूण हत्या।
अगला बताइए और कौन चीज सिखाया जाएगा? और सिखाया जाएगा यहाँ पर देखिएगा कि किशोर अवस्था में जैसे लड़का या लड़की प्रवेश करती है तो उनके मन में मतलब विपरीत लिंग के प्रति आकर्षण बढ़ जाता है, यानी कि ए बी के प्रति और बी ए के प्रति आकर्षित होना शुरू हो जाता है। आकर्षित होना शुरू हो जाता है तो उस टाइम में फिजिकल रिलेशन भी बन सकता है, यानी कि दैहिक संबंध भी बन सकता है, संभोग क्रिया में पार्टिसिपेट भी कर सकता है गलती से। तो उनको यौन संबंधी शिक्षा देना जरूरी हो जाता है। यौन संबंधी उसके बाद बताइए शिक्षा देना कौन चीज हो जाता है, जरूरी हो जाता है। और इसी टर्म में उनको विभिन्न प्रकार के, विभिन्न प्रकार के यौन संचारित रोग, विभिन्न प्रकार के यौन संचारित रोग का मतलब होता है सेक्सुअल ट्रांसमिटेड डिजीज, यानी कि सेक्स के दौरान एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में जो रोग फैलता है उसको बोलते हैं यौन संचारित रोग। जैसे बताइए एच आई वी यानी कि एड्स, गनेरिया, सिफिलिस, इस सब रोग के बारे में विस्तृत उनको जानकारी देना चाहिए। ये सब अगर जानकारी उनको देते हैं तो इसका मतलब हो गया कि व्यक्ति पहले से सब चीज के बारे में नॉलेज होगा तो जो भी डिसीजन लेगा अपने से डिसीजन लेगा, और अगर गलत डिसीजन होगा तो लेने से बचेगा। और कौन चीज बता दें, अगर संभोग क्रिया में पार्टिसिपेट ले लिया है और वो कोशिश कर रहा है कि किसी भी वजह से गर्भधारण ना हो तो इसके लिए गर्भ निरोधक के बारे में उनको विशेष जानकारी दिया जाना चाहिए। गर्भ निरोधक के बारे में, बारे में विस्तृत जानकारी में के बारे में विस्तृत जानकारी देना चाहिए। इसका मतलब हो गया कि उसको कॉन्डम के बारे में बताना चाहिए, डायफ्राम के बारे में बताना चाहिए, विशेष प्रकार की गोली, माला डी, सहेली, इस सब के बारे में अगर उनको नॉलेज होगा तो गलत डिसीजन लेने से बचेगा। मित्रों थोड़ा सा समझिए, इस सब के बारे में उनको समझाएंगे, ठीक से बहलाएंगे, सॉरी <laughs> समझेगा तो ठीक रहेगा। ये इसका उद्देश्य है किसका बताइए, परिवार नियोजन का। अब परिवार नियोजन तो उन्नीस सौ इक्यावन में लाया है और भारत सरकार पहला ऐसा देश है जो विश्व स्तर पर सबसे पहले परिवार नियोजन लेकर के आया है। अब बताइए इनका प्रचार प्रसार कैसे करेगा, क्योंकि जनता तो अभी बुझ नहीं रहा है। उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में आया है, नहीं टीवी है, नहीं मीडिया है, नहीं यूट्यूब है बहुत ज़्यादा, और जनता के पास ये पैसा पहुंचेगा कैसे, तो पहुंचेगा तो इसका प्रचार प्रसार किया गया। तो सबसे पहले फैलाया इसको कैसे गया है, तो ऐसे इसका प्रचार प्रसार करने के लिए क्या करेंगे, इसका प्रचार प्रसार करने के लिए, क्योंकि उस टाइम तो जिस टाइम देश आज़ाद हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी परिवार कल्याण आया था, उन्नीस सौ सैंतालीस में देश आज़ाद हुआ था। उस टाइम नहीं फेसबुक नहीं इंस्टा ये सब वाला बात कंसेप्ट तो था नहीं, एगो दूरदर्शन चल रहा था, टीवी था, और बताइए यूट्यूब ये सब वाला ऑप्शन नहीं था। तो उस टाइम इसका प्रचार प्रसार करने के लिए क्या क्या उपाय किया गया गया ताकि अधिक से अधिक जनता के पास पहुंचेगा, अधिक से अधिक जनता जागरूक होगा। जनता जागरूक करने के उद्देश्य से ही लाया गया है। जनता जागरूक नहीं होगा तो बताइए ये योजना लागू सॉरी सही से काम नहीं करेगा। तो देखिएगा परिवार नियोजन ठीक से काम नहीं करता। तो उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में जो परिवार नियोजन लाया गया था वो ठीक से प्रचार प्रसार हो सके और जनता इनको ठीक से समझ सके और अपने जीवन में इसको उतार सके, इसके लिए प्रचार प्रसार का माध्यम अपनाया गया है। प्रचार प्रसार में लाया गया था कौन चीज बताइए, दृश्य दृश्य और बताइए कौन चीज बताइए, श्रव्य। श्रव्य माने सुनेगा, दृश्य उसके बाद बताइए श्रव्य। दृश्य श्रव्य का मतलब हो गया कि जिसको हम देख सकते हैं, और श्रव्य माने जिसको हमें सुन सकते हैं। तो जैसे मान लीजिए दूरदर्शन, दूरदर्शन, और श्रव्य माने जैसे मान लीजिए रेडियो। जैसे अभी कोरोना के टाइम में भी देखिएगा, कोरोना के टाइम में जब भी किसी को कॉल करते थे सबसे पहले बोलता था मैं नीतीश कुमार बोल रहा हूँ, मैं प्रधानमंत्री बोल रहा हूँ, आप टीका लिए हैं कि नहीं लिए हैं, इस सब के बारे में बोलता था। एक मतलब कि मोबाइल था तब तो वो बोल रहा था तो हमें सुन रहे थे, अगर मोबाइल नहीं होता तो नहीं सुनते। तो बताइए उस टाइम में दूरदर्शन चलता था बहुत ज्यादा, रेडियो चलता था, दहेज में रेडियो ये लेता था, साइकिल लेता था, घर ही ओकरा में एगो रेडियो। तो सबसे अच्छा ऑप्शन कौन चीज था बताइए, दूरदर्शन और रेडियो। प्रचार प्रसार के माध्यम से जनन परिवार नियोजन के जितना भी तमाम तरह के जितने भी था उस सबको प्रचार प्रसार किया गया। दूसरा बताइए, दूसरा कौन चीज गया बता दो, दूरदर्शन, श्रव्य, दृश्य इत्यादि के माध्यम से प्रचार प्रसार। दूसरा बताइए कौन चीज हो गया, बताइए नाटक। स्कूल में नाटक करवा दो मंच पर, नुक्कड़, नुक्कड़ माने चौराहा पर बैठ करके करवा दो। कठपुतली, कठपुतली नृत्य, कठपुतली नृत्य देखिएगा धागा के माध्यम से नृत्य होता है, इस सब के माध्यम से जागरूक किया गया जनता को, कठपुतली। उसके बाद बताइए नृत्य। तो नाटक आप समझते हैं जो मंच पर खेला जाता है 15 अगस्त 26 जनवरी में, तो ये सब नाटक तो ढेरी करते हैं अपना सब। अगला बताइए अखबार में छापा गया, अखबार, पोस्टर छापा गया, पर्चा छापा गया, पर्चा मने छोटका पर्चा, पोस्टर मने तनिको बड़, अखबार मने न्यूज़पेपर। और बताइए छोटा छोटा पुस्तक, छोटा छोटा पुस्तक छापा गया ताकि जनता आराम से इनको समझ सके, जागरूक हो सके, जो भी थोड़ा बहुत पढ़ा लिखा है दोसर को समझा सके। अगला बताइए कौन चीज किया गया, तो बताइए अपने से अखबार, पोस्टर, पर्चा, छोटा छोटा पुस्तक, नाटक नुक्कड़ खेला गया, कठपुतली नृत्य दूरदर्शन पर दिखाया गया, रेडियो पर समझाया गया। अगला बताइए सरकारी संगठन, सरकारी संगठन यानी कि सरकार खुद जा जाकर समझाएगा, अपना टीम को भेजेगा, बताइए जाइए कर समझाइए। या बताइए गैर सरकारी संगठन, गैर सरकारी, उसके बाद बताइए संगठन। गैर सरकारी संगठन का मतलब होता है एनजीओ टाइप का, मतलब 10-20 को व्यक्ति मिल करके जा करके समझाना शुरू कर दिया है, तो ओकरा बोलते हैं एनजीओ, नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन, तो एनजीओ। और बताइए कौन चीज है, दूरदर्शन पर दिखाया गया, नाटक नुक्कड़ कठपुतली सिखाया गया, पर दिखाया गया, कठपुतली नृत्य होता है, ध्यान रखें डांस का एक तरीका होता है। अखबार में छापा गया, पोस्टर, पर्चा, छोटा छोटा पुस्तक छापा गया जिससे बच्चे को आराम से समझाया जा सके। सरकारी संगठन काम करने लगा, गैर सरकारी संगठन काम करने लगा। सरकारी संगठन में सरकार कुछ चुनिंदा व्यक्ति को गांव-गांव भेजेगा और वो जाकर के समझाएगा महिला को, पुरुष को कि कम बच्चा होगा ठीक होगा, आप कंडोम का यूज कर सकते हैं, आप गर्भ निरोधक गोली का यूज कर सकते हैं, डैश डैश कर सकते हैं, इस सब के बारे में समझाया गया। अगला बताइए, कक्षा में, कक्षा हमें पढ़ाते हैं ट्वेल्थ, तो आप बताइए बायोलॉजी चैप्टर है उसमें अध्याय के रूप में शामिल किया गया, अध्याय के रूप में इसको क्या किया गया बताइए, शामिल किया गया। अगर अध्याय में नहीं शामिल होता तो आज हम भी नहीं पढ़ाते, तो अध्याय में शामिल किया गया तो जितना भी स्टूडेंट पढ़ता है वो स्टूडेंट को समझाया जाता है ये सब, तो स्टूडेंट किशोर अवस्था में भी प्रवेश ही कर रहा है तो ठीक से धूमधाम से समझ रहा ताकि अपना जीवन में आने वाली चुनौती को आराम से सामना कर सके। तो इस सब के माध्यम से प्रचार प्रसार किया गया है।